हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं। बता दें कि राज्य कर्मचारी व केंद्रीय कर्मचारी सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि आज की इस खबर में हम आपको बताने वाले हैं कि ओल्ड पेंशन स्कीम 2024 यानी कि ओपीएस 2024 को लेकर के सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा जो है निर्णय सामने आया है। उन्होंने क्या कुछ कहा है वो सभी जो है कर्मचारियों के हितों में है। यहाँ पे आप लोग साफ देख रहे होंगे, सुप्रीम कोर्ट का फैसला कर्मचारियों के हित में, कर्मचारियों में खुशी की लहर। जब से ये नोटिस जारी की गई है तमाम कर्मचारियों में खुशी की लहर देखी जा रही है। सबसे पहले खबर में आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को विस्तार से बताते हैं। उससे पहले एक छोटी सी अपील करना चाहेंगे कि ऐसे ही खबरों से जुड़े रहने के लिए WORLD REPORT को सब्सक्राइब कर लीजिए और खबर को एक लाइक करके शेयर जरूर कीजिए। मैं आपको बताना चाहूंगा 2024 को लेकर के ओल्ड पेंशन योजना के बारे में आपको पता ही होगा। पहले कर्मचारी जो भी सरकारी कर्मचारी होते थे वो उनको सरकार द्वारा रिटायरमेंट के बाद वेतन के आधार पर पेंशन दिया जाता था। कुछ समय से फिर से पुरानी पेंशन योजना को लागू करने की मांग हो रही है, जिसके लिए पूरे देश में राष्ट्रीय स्तर पर मांग की जा रही थी। खास करके जब चुनावी सीजन आता है तब इसकी मांग और बढ़ जाती है। इस खबर में मैं आपको पूरी जानकारी जो है पुरानी पेंशन योजना से रिलेटेड जानकारियां आपको देने जा रहा हूं और आपको बता दें कि इसीलिए इस खबर में आप लोगों को अंत तक देखना है। और जैसे ही चुनावी माहौल देश में तैयार होता है, पुराने योजनाओं पर मांगे भी चालू हो जाती है। इसी मांगों में से एक ओल्ड पेंशन स्कीम योजना है, जिसे उठाकर कई पार्टियों की वोट भी बन जाती है। अब बता दें कि लोकसभा चुनाव आने वाली है, विधानसभा चुनाव भी टकराने वाली है। इसी को लेकर के जो है सरकार का भी प्रेशर सुप्रीम कोर्ट पर कहीं ना कहीं रहता ही है थोड़ा बहुत। तो इसको लेकर के जो है देखा गया है कि सरकार जब अपने फेवर से इस चीज़ को उठाई है तो किस तरह का माहौल क्रिएट हुआ और आप लोगों को क्या कुछ फायदा मिला है। सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहेंगे कि सरकारी कर्मचारी भी ओल्ड पेंशन योजना की मांग को लेकर गंभीर हैं, जिसे देखकर सरकार फिर से पुरानी पेंशन योजना को वापस ला सकती है। शायद आपके दिमाग में भी यह प्रश्न आ रहा होगा कि नई पेंशन योजना को छोड़कर लोग पुराने पेंशन योजना की मांग क्यों कर रहे हैं। हो सकता है पुरानी पेंशन योजना में कर्मचारियों को फायदा अधिक हो, इसलिए हमें ओल्ड पेंशन योजना के बारे में जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले आप लोग जान लीजिए कि ओल्ड पेंशन के तहत आप लोगों को क्या कुछ मिलने वाली है, जो कि सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है। बता दें, सरकारी कर्मचारियों को साल 2000 से पहले रिटायरमेंट के बाद पेंशन दी जाती थी, जो सरकारी कर्मचारियों के पेमेंट के अनुसार दी जाती थी और कर्मचारियों के निधन के बाद उनके परिजनों को भी पेंशन की सुविधा दी जाती थी, जिसे ओल्ड पेंशन स्कीम या पुरानी पेंशन योजना कहा जाता है। ओल्ड पेंशन योजना को 1 अप्रैल 2000 से बंद किया गया था, जिसे फिर से लाने की मांग हो रही है, जिसका समर्थन सरकारी कर्मचारी भी कर रहे हैं। ओल्ड पेंशन योजना को इस तरह समझा जा सकता है, अगर किसी सरकारी कर्मचारी का वेतन बीस हजार है तो उसे पेंशन राशि के रूप में उसके वेतन का आधा यानी दस हजार दिया जाएगा। इस तरह की सुप्रीम कोर्ट का भी निर्णय है कि जितने कर्मचारी हैं, राज्य में हो, केंद्र में हो, अगर उनको जितना सैलरी मिलता है उसके 50 परसेंट उनको तो उनको रिटायरमेंट होने के बाद उसे मिलना चाहिए। ओल्ड पेंशन योजना के लाभ में आप लोगों को क्या कुछ मिलेगा, आपको बता दें कि पेंशन योजना के अंतर्गत सरकारी कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद उनकी वेतन राशि से आधी पेंशन के रूप में दी जाती है। Old Pension Scheme के अंतर्गत अगर सरकारी कर्मचारी की मृत्यु रिटायरमेंट के बाद हो जाती है तो उनके परिजनों को पेंशन की राशि दी जाती है, जैसा कि आप लोग भी जानते ही होंगे जो 2000 से पहले विभाग में होंगे और अभी रिटायर किए होंगे उनको मिल रहा होगा। Old Pension Scheme के अंतर्गत सरकारी कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद उसके वेतन का 50 परसेंट वेतन पेंशन के रूप में प्रदान किया जाता था। Old Pension Scheme में सरकारी कर्मचारी के वेतन में कटौती नहीं की जाती थी। Old Pension Scheme के अंतर्गत वह सरकारी कर्मचारी जो रिटायर्ड हो चुका है उसे 20 लाख रुपए तक की ग्रेचुइटी भी दी जाती थी। इस तरह का जो है सुविधा पेंशन योजना के तहत आप लोगों को मिल रहा था। तो चलिए, आरबीआई ने इस तरह की बातें कही है। अब देखते हैं कि आखिरकार सुप्रीम कोर्ट किस नतीजे पर पहुंचती है और दोनों को तुलना करने के बाद क्या कुछ करती है। नई पेंशन योजना 2024 और Old Pension योजना 2024 के तुलना करने के बाद सरकार क्या कुछ फैसला लेती है, सुप्रीम कोर्ट क्या कुछ फैसला लेती है, उसके बाद फिर से हम आप लोगों को खबर में बताएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए WORLD REPORT।